प्यारे दोस्तों आज हम यह बात करेंगे कि कैसे हम अपने ड्रीम्स को बुला पर सकते हैं ड्रीम्स को कहते हैं सपने हैं अलगर लोगं पर अलगर सपने हैं कोई जज बनना चाहता है कोई उकीर बनना चाहता है कोई अधिहापर बनना चाहता है जीवन में कोई अमीर बनना चाहता है, कोई बिजनसमेन बनना चाहता है, कोई हमेशा ही स्वस्त रहना चाहता है यह अलग लग सपने हैं पर उस में से बहुत कम लोग है जो अपने सपनों को पुराप्त कर लेती है बहुत सारी लोग होते हैं जो सपने तो देखते हैं पर उसे पूला नहीं कर सकते आज हम आपको बताएंगे कि कैसे सपने पुराप्त किये जा सकते हैं देखो सपने पुराप्त करने के लिए सबसे जो आवश्चक चीज़ है वो है कि आपके मन में हमेशा ही अच्छे विचार आएं अच्छे विचार कैसे होते हैं अच्छे विचार आशावान होते हैं आपको हमेशा ही आशावान बनना पड़ेगा आपके विचारों में आतमिश्वास होना चाहिए आपके विचार हमेशा ही आतमिश्वासी हों आतमिश्वास से ही आप आगे बढ़ोगे आपके विचार स्वस्थ वर्दग हों आपके विचार में तेजी हो, शक्ती हो तता हमेशा ही आशावान, ओस्टिवे पर चलने वाले हों क्योंकि कभी भी जो विचार है अगर कुंखित होंगे निर्गलतर विचार होंगे निराशावादी विचार होंगे तो आप कभी भी अपने सपनों को साकार नहीं कर सकते क्योंकि यह विचार जो है आपको नीचे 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 एक विचार जो हमेशा ही बहभीत रहता है उसके विचार ही ऐसे हैं कि वो बहभीत हो जाता है एक कमजोर विचार जो बीमारियों से डरता है पर उसके विचार ही ऐसे बन गए हैं कि हर बिमारी को वो कैंसर की बिमारी समझ लेता है अपने विचारों को हमने अच्छे तरफ लेके जाना है जैसी तस्वीर आप सारा दिन देखोगे वैसे ही आप बन जाओगे यदि आप अपना स्वस्थ से अच्छा रखना चाहते हो तो हमेशा ही अच्छे स्वस्थ वर्द विचार लेके आए तथा उस पे विश्वा सकीए तो ऐसे ही हम अपने विचारों के माद्धिम से आगे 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 बढ़ते जाएंगे तथा एक दिन हमारे सपने साकार हो जाएंगे क्योंकि जो हमारे विचार होती है ना वो हमें शक्ति देती है जैसे मैं मानलो की बात करता हूँ आशा वादी विचार मानलो की आज आपके सपने साकार ने होए पर आपको आशा है कि कल सपने साकार होए इसलिए आज आप दुगनी महनत से काम करोगी है ऐसी विश्वास है आप में आतम विश्वास है और आपके विचार आतम विश्वास ही है जो भी काम करोगी पुली सफलता को प्राफ करने के लिए करोगी पुली जुट टता के साथ उसकाम के बरोगी तो सफलता आपको मिलेगी तो आपके विचार आपको शक्ति देते हैं पावर देते हैं हर दिन, हर राद आपको शक्ति देते रहते हैं प्रत्तु जो नेग्टिव विचार होते हैं नराश्यावादी, नर्बलतर विचार वो आपके शक्ति को कंज्यूम करते हैं सपने साकार करने के लिए शक्ति चाहिए सपनों को साकार करने के लिए आप में कमजुली का ना होना बहुत आवश्चक है इसलिए हमेशा ही अपने विचारों को उत्तर रखिए अपने विचारों की जो शक्ति है हमेशा ही पोज्टिव रखिए क्योंकि मैं ये मानता हूँ जो विचार है नेग्टिव विचार है आपके सबसे बड़े दुश्मन है क्योंकि वो आपका आतम श्वास ही खत्म कर देते हैं जब आप में आपका आत्म इश्वास खती हो गया तो बाकी आपने कुछ भी नहीं बचा तो आप अगर आत्म इश्वास को बचाना चाहते हो तो पोज़चर विचार को hypothesis हैं किये कि जीवन सुक्माई है, जीवन आनांद का नाम है, जीवन जीने का नाम है दुख तकलीफ निवलता मेरे से दूर भाग जाईए यह आपने कहना है तो आप अपने सपनों को सावार कर लोगी ओके थैंक यू वेरी मच